बहुत सब रहा है देवाद न्यू ब्लोग में आप सब का स्वागत है तो मैं आज सुपिस वेब ब्लोग यहां से स्टार्ट कर रहा हूँ आज संडे है और दोनों भांजी आए है और दिदी आई है गुमने के लिए तो हम लोग आज प्रोग्रम बना है संडे के दिन में घुमने के लिए और आज जाए है समाल पूरदेबरिगोड यह वाड़ लाउफ सेंचुरी जा रहा है और आप इंचली हमरे साथ और देखें दोनों बहांज़ी गिदर रहे ह। और दोनों के साथ अज दिदी लोग भी जा रहे और देखते हैं वहां पहुंच कि क्या सब न जा रहा है पहली बार जा रहे हैं तो वीडियो में बने रहे हैं और चलान में नहीं तो स्प्राइब कीजिए बेल अको दबा दीजिए जिसे का आने वाला नोटिफिशन आपको जल्दी मिल सकें तो चलिए चलते हैं समभलपूर देबरीगड वाल लाइफ सेंचुरी गुमने के लिए तो वीडियो में बने रहे हैं और चलिए और हम पहुंच चुके हैं हिराकूद डेम के किनारे और ये देखे यहां बहुत अच्छा एक सुन्दर नजा रहा है और मेरे राइट सेट तरफ अब देख पार होंगे हिराकूद डेम का पानी है इधर और लेप सेड में जंगल गाउं सब है इधर जंगल भी है और गाउं भी है इस सेड में और यहां से देखे बहुत अच्छा एक सुन्दर नजा रहा है और हम अभी समलपूर हिराकूद डेम का किनारे हैं देख रहे हैं देखे और चोड़ी भांजी नहीं निकली है गाड़ी से गाड़ी गांदर ही है थोड़ा और दूप भी बहुत गर्मी भी कर रहा है दूप भी है और देखे पीछे का नजारा बहुत सुन्दर नजरा है और थोड़ी दिर है रस्ता है तो पहुंच जाएंगे हम देबरीगड और अभी थोड़ा से रुके हैं आपको दिखाते हैं यहां का थोड़ा से नजरा यह देखिए यहां का नजरा देखिए बहुत सुन्दर नजरा है देखिए और यह हिरागुद डेम का पानी है देखिए दूर दुख देखना से वही पानी है और हम रास्ते पे हैं और थोड़ी देर है पहुचने वाले हैं स्वाट पर और अभी रुके हैं हिरागुद डेम नदी के किनारे और देख बार रहे हैं मेरे पीछे छोड़ी बांजी निकली है अब बड़ी बांजी भी गाड़ी से निकलाई है और दिदी सब है उधर पीछे तरफ आप देख पा रहे होंगे और यहां का नजारा बहुत सुन्दर है दिखाते हैं आपको और धूप भी बहुत कर रहा है तो थोड़ी देर के बाद यहां से निकलेंगे देबरी गड़ पहुंचने वाले हैं फिर वहां से पहुंचके आपको वहां का नजारा दिखाएंगे तो यह दिखें फोटो शुटिंग चल रहा है और बड़ी दिदी फोटो हो रही है बांजी सब भी हासो बादल में तो ठीक से दिखेगा कि नहीं यह पता नहीं फोटो तुम लोग का आप दिखें बहुत अच्छा नजारा है और आप ही निकलेंगे फोड़ी दिर के बाद और यह देखें हम पहुंचने वाले हैं और देखें चारो तरफ जंगल है और बहुत सुंदर एक नजारा है रस्ता भी बहुत अच्छा बनाए हैं और देखें पहुंचने वाले हैं और देखें देब्रिगर्ड लिखा हुआ है और पहुंच गया है और अभी एंटर करेंगे अंदर और यहां से तो बहुत अच्छा और सुंदर दिख रहा है एंटर भी बहुत अच्छा है और अभी लेप सैड में जाएंगे उधर लेप सैड तरफ गाड़ी को रखेंगे सैड में देखिए अंदर जाने के लिए गाड़ी सब है और यह सैड में देखिए गाड़ी सब रखाया हुआ है और बहुत आये हैं घुमने के लिए यहां दूर दूर से आये हैं और देखिए हम भी यहां गाड़ी सैड में रख रहे हैं और यह देखिए यहां गाड़ी दिखाई दे रहा है और यह दिदी बांजी सब बैठ हैं और गर्मी भी बहुत लग रहा है और देखें गाड़ी साइड में लगा दिया है और यहां से देखिए नजरा बहुत अच्छा एक सुन्दर नजरा है चारो तरफ जंगल है जंग और चलिए आगे तरफ भांजी सब क्या कर रहे हैं अब यह देखिए हम बैठ चुके हैं अधर यह देखिए अधर कर रहे हैं वाल लाइफ सेंचुरी गुमने के लिए जा रहे हैं और एंटर कर रहे हैं और देखिए यहां से नजरा आपको दिखाते हैं अंदर और पूरा जंगल है अंदर तो और यह देखिए बहुत गाड़ी सब भी आ रहा है अंदर से और अंदर लॉज है रहने के लिए और देखिए चारों तरफ जंगल है अभी क्या दिखेगा पहले मालम नहीं और अंदर जा रहे हैं दिरे दिरे और सब इदर उदर देख रहे हैं क्या दिखेगा पहले और भांजी सब कि अपर देखिए देख रहे हैं इधर उदर क्या दिखेगा और हम लोग के साथ और भी बएटे एंग ओ से ऑदेखिए सब बहुत हींजय करते हुई जा रहे हैं द देखिए और देखते हैं क्या पहले दिखाही देगा जंगल में देखे बहूत गर्मी दो dolka time है और बहुत गर्मी भी लग रहा है और कुछ दिखाई देगा कि नहीं देगा मालूम नहीं के और बहुत अंदर तक आचुके हैं अभी तक कुछ दिखाई नहीं दिया है खते हैं आगे क्या मिलेगा किसमत साथ बढ़ेगा तो दिखेगा कुछ भी और मोर एक दिखाई दिया तो सब देख रहे हैं उदर ही और जंगल है इसलिए आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा और थोड़ा सा दूर है मोर एक ठो दिखाई दिया और यहां गाड़ी थोड़ा सा रुका है क्योंकि वो जंगल जाड़ी गए उदर अंदर एक दो तीन ठु है जंगली भैसा है और बहुत बड़ा बड़ा है जंगली भैसा आप देखे होगे बहुत बड़ा है और भाजी सब भी देख रहे हैं और थोड़ा दूर में हैं सब देख रहे हैं बहुत बड़ा है और आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा थोड़ बहुत बड़ा एक पेड़ है वहां साइड में बेठे हैं सब अभी दो पहर का टाइम है इसलिए और चलिए आगे तरफ चलते हैं और क्या-क्या दिखाई देगा आपको दिखाएंगे और देखे यहां बहुत सारा जंगली भैसा बेठे हैं आराम कर रहे हैं देखे और उनका बच्चा सब भी हैं और बहुत सारा हैं देखे जूम करके थोड़ा से दिखाते हैं और यह साइड में जाड़ी तरफ फिर बेठे हैं और यह साइड में भी बेठे हैं और देखे यह आगे तरप खड़ा हुआ है एक ठो जूम करके दिखाते हैं जाड़ी है थोड़ा सा आपको दिखाई निया दे रहा होगा और देखिए गाड़ी थोड़ा सा आगे धिरे धिरे जा रहा है अभी थोड़ा सा दिखाई दिया देखिए और ये है जंगली बहसा बहुत बड़ा है और दोपेर का टाइम है इसमें थोड़ा से आराम कर रहे है और देखि десят, दिखा दे रहा है देखिए और यह सैट में देखिए बंदर बहुत सारा है और पेड में चड़े वह है और सैट बहुत सारा हैं उनके बच्चे भी हैं और देखिए ये पेड में बहुत सारा बंदर है और बड़ा बंदर है आपको दिखाते हैं दुसरे साइड से ये बाब पारे इधर नहीं इधर मुंकी है ओ देए पेड में है पेड में देख रहे हैं निचे भी बेठा हैं निचे भी बेठा है और देखिए बहुत अच्छा एक सुंदर मोर है यहां खड़ा हुआ है और सब फोटो ले रहे हैं और बहुत सुंदर दिखाई दे रहे हैं और एक तरफ बहुत गर्मी है और देवरी गड़ का लास्ट पॉंट में आगे पहुंच चुके हैं और अभी थोड़ी दिर यहां का नजरा आपको दिखाएंगे और उसके बाद निकलेंगे और तीन ठो गड़ी आया है हम लोका गड़ी पहले आया यहां तो चलिए नीचे उदरते हैं चलो चलो अर आगे का यहां का नजारा देखे और समुद्धर है बहुत अच्छा नजारा है यहां का देखे और नीचे तरफ सारा जा रही है धिरे धिरे वाँ और देखे यहां अभी लोटते समय है हमको दिखाई दिया भहुत सारा भी हरन इडिखर पानी तरफ जा रहा है पानी पीने के लिए और बहुत सुन्दरने जा रहा है दखे बहुत सारा है च्छोट olursब च्छा भी है और बढ़ बढ़ा है देखे पेड़ के पीछे है देखे और गाड़ी के आवाज से थोड़ा सा दूर चला जा रहा है देखे उसका बहुत बड़ा सींग भी है देखे और बहुत सुनर दिखाई दे रहा है है देखिए और हम बाफस लोड रहे हैं और देखिए यह हिर्याकत द्यम का पानी है और बहुत सुन्दर एक नजारा दिख रहा है और देखिए और यहां का लास्ता पुरा कंचा रस्ता है और उबड़ खावर रस्ता है सब और देखिए अभी लोट रहे हैं और थोड़ी दुर है पहुंचने वाले हैं और देखिए जो एंट्रांस से अंदर गुसे थे वहीं एंट्रांस अभी बाहर निकल रहे हैं देखिए पहुंच गया है और बहुत अच्छा लगा और बहुत गर्मी के वज़े से दुप के वज़े से बहुत टाइड भी लग रहा है क्योंकि रास्ता पुरा वड़ खावड जंगल रस्ता था और देखिए यहां का देप्रिगड लिखा हुआ है और अंदर का केमपस है देखिए और गाड़ी यहां साइड में लगा रहे है और पहुंच गया है और अभी उतरेंगे सब ठक गया है और देखिए गाड़ी से सब उतर रहे है और बहुत अच्छा जर्नी था और बहुत उबड़ खावड था और ठक भी गया है और आप भी आईए फेमिली के साथ समलपूर देबरीगाड घुमने के लिए वाल लाइप सेंचुरी बहुत अच्छा जगा है